बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Superior Education Institute. In this video we are going to cover ATP, the cell's energy currency. Last lecture में हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो भी केमिकल एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं उन तमाम केमिकल एक्टिविटीज़ को energy करवा रही होती है और energy की दो टाइप्स होती हैं। ठीक है, सवाल ये पैदा होता है कि सेल के अंदर वो energy आती कहाँ से है। तो आज हम ये बात डिस्कस करेंगे कि सेल के अंदर वो energy कहाँ से आती है। वेल, सेल के अंदर जो मेजर energy का जो सोर्स है ना वो ATP है। ठीक है, यानी कि सेल के अंदर जो energy आती है वो ATP से आती है। ATP एक न्यूक्लियोटाइड है। न्यूक्लियोटाइड एक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है डीएनए का, जिसके तीन सब यूनिट्स होते हैं। एक उसके अंदर नाइट्रोजीनियस बेस होती है, सेकंड उसके अंदर फाइव कार्बन शुगर होता है और थर्ड उसके अंदर फॉस्फेट ग्रुप्स होते हैं। तो ऑब्वियसली ATP भी न्यूक्लियोटाइड है, तो ATP के अंदर भी यही तीन चीज़ें होंगी। ठीक है, अब आते हैं टॉपिक के ऊपर कि जो ATP है उसकी वजह से सेल अपने मेजर फंक्शंस करवा रहा होता है, यानी कि मेजॉरिटी ऑफ the cell के जो फंक्शंस होते हैं वो ATP की वजह से ही हो रहे होते हैं, ATP की energy यूटिलाइज करके ही हो रहे होते हैं। ठीक है, वो फंक्शंस कौन कौन से हैं, जैसे सिंथेसिस ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल्स है, मूवमेंट है, ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इम्पल्स है, जब ब्रेन ने कोई मैसेज सेंड करना होता है तो उसकी जब ट्रांसमिशन होती है तो उसमें जो energy रिक्वायर्ड होती है उसका भी सोर्स ATP होता है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, यानी कि जब मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट होती है from an area of low concentration to the area of high concentration, तो ऑब्वियसली लो से हाई में जाना है तो ये इन्वर्स है एक ग्रेडियंट के, तो इसमें भी energy रिक्वायर्ड होगी, तो वो भी energy ATP प्रोवाइड कर रहा होता है। और फिर एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस के अंदर, यानी एंडोसाइटोसिस क्या होता है, जिसमें सेल को जब कोई बल्कि मटेरियल्स रिक्वायर्ड होते हैं तो जब वो इंजेशन होती है, मटेरियल्स इन सेल के अंदर आते हैं तो उसको एंडोसाइटोसिस बोलते हैं। उसमें जो energy रिक्वायर्ड होती है वो भी ATP प्रोवाइड कर रहा होता है। फिर एक्सोसाइटोसिस में जब सेल ने कोई मटेरियल उसे रिक्वायर्ड नहीं है और उसने वो बाहर लेके जाना है सेल से, तो उसमें जो energy रिक्वायर्ड होती है वो भी ATP ही प्रोवाइड कर रहा होता है। तो इसका मतलब ये है कि सेल के जो भी मेजोरिटी फंक्शंस होते हैं वो तमाम के तमाम फंक्शंस ATP ही जो है energy प्रोवाइड कर रहा होता है उनके लिए। अब ATP के अंदर जो एबिलिटी है energy को स्टोर करने की और energy को ट्रांसफ़र करने की, वो उसके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की वजह से होती है। उसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ही ऐसा होता है कि उसके अंदर एबिलिटी होती है वो energy को स्टोर कर सके और energy को ट्रांसमिट कर सके। ठीक है, अब मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ATP का देखें अगर हम, तो उसके अंदर एक तो डबल रिंग एडिनाइन होता है, यानी कि ये नाइट्रोजनियस बेस है, डबल रिंग जिसको हम एडिनाइन का नाम देते हैं, एडिनिन भी बोलते हैं इसको। एक फाइव कार्बन राइबोज शुगर है और थ्री फॉस्फेट ग्रुप्स हैं, ठीक है। डबल रिंग क्यों बोलते हैं? Because देखिए ये दो रिंग्स बन रहे हैं और ये फाइव कार्बन राइबोज शुगर है क्योंकि देखिए इसके एजेस फाइव हैं, one two three four five. और इस तरह के जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ना उसे बोलते हैं साइक्लिक कंपाउंड्स। आपने नाइन्थ क्लास में तो चैप्टर नंबर फोर में भी कुछ स्ट्रक्चर पढ़े होंगे, जिस तरह मीथेन का स्ट्रक्चरल फार्मूला ड्रॉ करना है, तो वो सारे जो हैं वो ए साइक्लिक होते हैं, ठीक है। हम टेंथ क्लास में पढ़ेंगे आके कि साइक्लिक कंपाउंड्स उनका स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करते होते हैं। तो ये साइक्लिक स्ट्रक्चर है जिसमें हमने क्लोज्ड जो है बनाया हुआ है। फिर अगर ATP के अंदर एडिनिन और राइबोज हो खाली तो उसको बोलते हैं एडिनोसिन। अगर इसके अंदर एडेनिन राइबोज साथ एक फॉस्फेट ग्रुप आ जाए तो बन जाता है एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट। अगर दो फॉस्फेट आ जाएं तो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, और अगर तीन आ जाएं तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बन जाता है। अब <clears throat> फॉस्फेट ग्रुप्स के अंदर आपने देखा है यहाँ पे कि ये एक टिल्टेड लाइन सी ड्रॉ की गई है। वैसे तो आपको पता है कि बॉन्ड्स के अंदर हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं ताकि बॉन्ड को शो कर सकें, लेकिन यहाँ पे जो ये टिल्टेड लाइन लाइन मैंने शो की है इसका मतलब होता है टाइल्ड, इसको हम टाइल्ड बोलते हैं, ठीक है। और टाइल्ड जो है एक वेरी हाई एनर्जी बॉन्ड होता है। इस बॉन्ड के अंदर एनर्जी रिलीज कर जाती है जब ये बॉन्ड टूटता है, ठीक है। और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट अलहदा हो जाते हैं ATP से, तब ये जो एनर्जी है हाई एनर्जी वो रिलीज़ हो जाती है। जब एक फॉस्फेट बॉन्ड टूटता है तो 7.3 किलो कैलोरीज पर मोल एनर्जी जो है वो रिलीज़ होती है, 7.3 किलो कैलोरीज पर मोल, ठीक है। तो ये रिएक्शन आप देख लेते हैं, अगर ATP मॉलिक्यूल वाटर से रिएक्ट करे और वो ATP मॉलिक्यूल जो है टूट रहा है तो उसमें क्या होगा, वो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा क्योंकि उसमें से एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट अलहदा हो गया है और साथ 7.3 किलो कैलोरीज पर मोल एनर्जी रिलीज हो जाएगी, ठीक है। अब मोस्टली सेल के अंदर ATP ADP में ही कन्वर्ट होता है, यानी कि फर्दर कन्वर्जन नहीं होती, लेकिन समटाइम्स ऐसा भी होता है कि ADP फर्दर AMP में यानी कि एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट में भी कन्वर्ट हो जाता है। अगर ये होगा तो इसका रिएक्शन क्या होगा, <clears throat> ऑब्वियसली एक और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो है वो अलहदा हो जाता है, तो ADP का रिएक्शन होगा H2O के साथ, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाएगा, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट अलहदा हो जाएगा, साथ एनर्जी जो है 7.3 किलो कैलोरीज पर मोल एनर्जी रिलीज हो जाएगी, ठीक है। अब जो सेल्स होती है ना वो कॉन्स्टेंटली रिसाइकिल करते रहते हैं, यानी कि जब ATP ADP में टूटता है ना तो फिर ADP ATP में बनता भी है, यानी कि सेल ये जो रिएक्शंस हैं यानी कॉन्टिन्यूसली करवाता रहता है। अब इन दोनों की जो सिंथेसिस है ADP और फॉस्फेट को मिला के ATP बनाने की, उसके लिए हमें एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, एनर्जी का एक्सपेंडिचर रिक्वायर्ड होता है। और वो एनर्जी कितनी होती है, जितनी एनर्जी रिलीज हुई थी उतनी एनर्जी हमें रिक्वायर्ड है ताकि हम इन दो मॉलिक्यूल्स को जो है ज्वाइन कर सकें। और वो एनर्जी है 7.3 किलो कैलोरीज पर मोल। अब इतनी एनर्जी आएगी कहाँ से? इतनी एनर्जी आती है जब फूड स्टफ की ऑक्सीडेशन होती है, ठीक है। जब फूड स्टफ की ऑक्सीडेशन होती है तब सेल को ये एनर्जी मिलती है और वो इस एनर्जी को यूटिलाइज करके ADP और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को मिला के दोबारा ATP बना देता है। फिर ATP टूटता है, एनर्जी रिलीज होती है और ये जो स्टेप है ये चलता रहता है और सेल कॉन्स्टेंटली रिसाइकिल करते रहते हैं एनर्जी को, ठीक है।
अब ATP जो जनरेट होता है वो एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस से जनरेट होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब हमें ATP को जनरेट करना है तो हमें इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो जब कोई एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस होगा, वो जब एनर्जी रिलीज़ करेगा तो सेल को एनर्जी मिलेगी और वो ATP को जनरेट कर सकेगी। इसलिए हम कह रहे हैं कि ATP generates from energy releasing process. इसी तरह ATP को ब्रोक डाउन करने के लिए हमें एनर्जी कंज्यूमिंग प्रोसेस की ज़रूरत होती है, क्योंकि ATP को ब्रोक डाउन करने के लिए हमें एनर्जी रिक्वायर्ड है। जब कोई एनर्जी कंज्यूमिंग प्रोसेस होगा, वो एनर्जी ATP को देगा तो ATP टूट जाएगा और वो ADP में बन जाएगा। तो इसलिए हम कहते हैं कि ATP generates from energy releasing process और ATP broke down by energy consuming process. ये आज छोटा सा टॉपिक था ATP के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आया होगा। अगर कोई क्वेश्चन है, कोई, कोई क्यूरी है आप लोगों की तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।